पात्र राजा, नागरिक, एक, दो, तीन, चार, मजदूर, ओवरसियर, इंजीनियर, बिजली इंजीनियर, सचिव, विशेषज्ञ। दृश्य एक, मंच पर राजा सिंहासन पर कई नागरिक दरबार में उपस्थित। एक दिन राजा ने खींच कर घोषणा कर दी कि मुनाफाखोरों को बिजली के खंभे से लटका दिया जाएगा। सुबह होते ही लोग बिजली के खंभों के पास जमा हो गए। उन्होंने खंभों की पूजा की, आरती उतारी और उन्हें तिलक किया। शाम तक प्रतीक्षा की कि अब मुनाफाखोर टांगे जाएंगे, पर कोई नहीं टांगा गया।
महाराज, आपने तो कहा था कि मुनाफाखोर बिजली के खंभे से लटकाए जाएंगे, पर खंभे तो वैसे ही खड़े हैं और मुनाफाखोर स्वस्थ और सानंद हैं। कहा है तो उन्हें खंभों से टांगा ही जाएगा, थोड़ा समय लगेगा। टांगने के लिए फंदे चाहिए। मैंने फंदे बनाने का ऑर्डर दे दिया है। उनके मिलते ही सब मुनाफाखोरों को बिजली के खंभों से टांग दूंगा। पर फंदे बनाने का ठेका भी तो एक मुनाफाखोर ने ही ले लिया है। तो क्या हुआ, उसे उसके ही फंदे से टांगा जाएगा। पर वह तो कह रहा था कि फांसी पर लटकाने का ठेका भी मैं ही ले लूंगा। नहीं, ऐसा नहीं होगा। फांसी देना अभी निजी क्षेत्र का उद्योग नहीं हुआ है। तो कितने दिन बाद वे लटकाए जाएंगे? आज से ठीक सोलहवें दिन वे तुम्हें बिजली के खंभों से लटके दिखेंगे।
सबका मंच से प्रस्थान। दृश्य दो, मंच पर कई खंभे बिछे हैं। एक मजदूर उन्हें इधर उधर रखता हुआ, कुछ लोग उसे हैरानी से देखते हुए। सोलहवें दिन सुबह उठकर लोगों ने देखा कि बिजली के सारे खंभे उखड़े पड़े हैं। वे हैरान कि रात को न आंधी आई न भूकंप आया, फिर ये खंभे कैसे उखड़ गए। उन्हें एक खंभे के पास एक मजदूर खड़ा मिला। उसने बतलाया कि मजदूरों से रात को ये खंभे उखड़वाए गए हैं। लोग उसे पकड़कर राजा के पास ले गए। सबका मंच से प्रस्थान। दृश्य तीन, मंच पर राजा सिंहासन पर विराजमान, कई नागरिक मजदूर को पकड़कर लाते हुए।
महाराज, आप आज मुनाफाखोरों को बिजली के खंभों से लटकाने वाले थे, पर रात में सब खंभे उखाड़ दिए गए। हम इस मजदूर को पकड़ लाए हैं। यह कहता है कि रात को सब खंभे उखड़वाए गए हैं।
क्यों रे, किसके हुक्म से तुम लोगों ने खंभे उखाड़े? सरकार, ओवरसियर साहब ने हुक्म दिया था। ओवरसियर को बुलाया जाए।
ओवरसियर का प्रवेश।
क्यों जी, तुम्हें मालूम है मैंने आज मुनाफाखोरों को बिजली के खंभों से लटकाने की घोषणा की थी। जी सरकार। फिर तुमने रातों रात खंभे क्यों उखड़वा दिए? सरकार, इंजीनियर साहब ने कल शाम को हुक्म दिया था कि रात में खंभे उखाड़ दिए जाएं। इंजीनियर को बुलाया जाए।
इंजीनियर का प्रवेश।
मुझे बिजली इंजीनियर ने आदेश दिया था कि रात में सारे खंभे उखाड़ देने चाहिए। बिजली इंजीनियर को बुलाओ।
बिजली इंजीनियर का प्रवेश। हाथ जोड़कर।
महाराज, सचिव साहब का हुक्म मिला था। सचिव को बुलाया जाए।
सचिव का प्रवेश।
खंभे उखाड़ने का हुक्म तुमने दिया था? जी सरकार। यह जानते हुए भी कि आज मैं इन खंभों का उपयोग मुनाफाखोरों को लटकाने के लिए करने वाला हूं, तुमने ऐसा दुस्साहस क्यों किया? महाराज, पूरे शहर की सुरक्षा का सवाल था। अगर रात को खंभे न हटा लिए जाते तो आज सारा शहर नष्ट हो जाता। यह तुमने कैसे जाना? किसने बताया तुम्हें? मुझे विशेषज्ञ ने सलाह दी थी कि यदि शहर को बचाना चाहते हो तो सुबह होने से पहले खंभों को उखड़वा दो। कौन है यह विशेषज्ञ? भरोसे का आदमी है? बिल्कुल भरोसे का आदमी है सरकार, घर का ही आदमी है, मेरा साला है। मैं उसे हुजूर के सामने पेश करता हूं।
विशेषज्ञ का प्रवेश।
सरकार, मैं विशेषज्ञ हूं और भूमि तथा वातावरण की हलचल का अध्ययन करता हूं। मैंने परीक्षण के द्वारा पता लगाया कि जमीन के नीचे एक भयंकर विद्युत प्रवाह घूम रहा है। मुझे यह भी मालूम हुआ कि आज वह बिजली हमारे शहर के नीचे से निकलेगी। आपको मालूम नहीं हो रहा है, पर मैं जानता हूं कि इस वक्त हमारे नीचे भयंकर बिजली प्रवाहित हो रही है। यदि हमारे बिजली के खंभे जमीन में गड़े रहते तो वह बिजली खंभों के द्वारा ऊपर आती और उसकी टक्कर अपने पावर हाउस की बिजली से होती। तब भयंकर विस्फोट होता, शहर पर हजारों बिजलियां एक साथ गिरती। तब न एक भी प्राणी जीवित बचता, न एक भी इमारत खड़ी रह पाती। मैंने तुरंत सचिव महोदय साहब को यह बात बताई और इन्होंने ठीक समय पर उचित कदम उठाकर शहर को बचा लिया।
लोग बड़ी देर तक सकते में खड़े रहे। वे मुनाफाखोरों को बिल्कुल भूल गए। वे सब उस संकट से अभिभूत थे जिसकी कल्पना उन्हें दी गई थी। जान बच जाने की अनुभूति से वे दबे हुए थे, सो चुपचाप अपने अपने घर लौट गए। नागरिकों का मंच से प्रस्थान।
उसी सप्ताह बैंक में कई विभागों के अधिकारियों की पत्नियों के खातों में मोटी रकम जमा हो गई और उसी सप्ताह मुनाफाखोर संघ के हिसाब से बहुत सी रकम धर्मादा खाते में डाली गई।